C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए उर्दू की समई दरसी किताब, Sitar.
सबक नंबर बारह। फुटबॉल। सफ़ा नंबर 103 फुटबॉल एक Maidani खेल है। ये वसी और हमवार मैदान में खेला जाता है। इस मैदान की लंबाई 90 से 120 मीटर और चौड़ाई 45 से 90 मीटर होती है। लंबाई की हद के दोनों सिरों पर बीचों बीच दो पोल होते हैं। हर गोल का एक मुहाफिज होता है, जिसे गोली या Gaolkeeper कहते हैं। फुटबॉल का खेल टीम बनाकर खेला जाता है। ये खेल दो टीमें खेलती हैं। हर एक टीम में ग्यारह ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। उनका एक एक कप्तान भी होता है। सफा नंबर 104 खेल का पहला आधा मैदान एक टीम का और दूसरा आधा मैदान दूसरी टीम की हद है। फुटबॉल जैसा कि उसके नाम से ज़ाहिर है, सिर्फ़ पैरों से खेले जाने वाला खेल है। दोनों टीमों के गोल रोकने वाले खिलाड़ी यानी Gaolkeeper ही को इसकी इजाज़त होती है कि वो बॉल को पकड़ने के लिए हाथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हर टीम ये कोशिश करती है कि ठोकर मारते हुए फुटबॉल को ले जाए और मुखालिफ टीम के गोल में दाखिल कर दे। मुखालिफ टीम के गोल का मुहाफिज फुटबॉल को गोल में दाखिल होने से रोकने की पूरी कोशिश करता है, लेकिन अगर वो कामयाब नहीं होता तो पोल में फुटबॉल दाखिल हो जाती है। जिस टीम ने दूसरी टीम से ज़्यादा गोल किए हों, वो Fateh टीम कहलाती है। फुटबॉल का खेल खिलाने वाले को Raifri कहते हैं। वो खेल का माहिर होता है और खिलाड़ियों के साथ खुद भी दौड़ता रहता है। वो हर खिलाड़ी पर कड़ी नज़र रखता है। अगर कोई खिलाड़ी खेल का Kayda तोड़े तो उसे Saza देता है। Raifri का फैसला हर खिलाड़ी को मानना पड़ता है। सफा नंबर 105 ये खेल डेढ़ घंटे तक खेला जाता है, जिसमें 10 मिनट का वक्फा यानी Interwal होता है। Interwal के बाद दोनों टीमें अपनी अपनी सिमत बदल लेती हैं। फुटबॉल पहले पहल America में खेला गया, लेकिन उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता पूरी दुनिया में मकबूल हो गया। आज कई मुल्कों में फुटबॉल को कौमी खेल का दर्जा हासिल है। Brazil के फुटबॉल खिलाड़ी दुनिया के सबसे अच्छे खिलाड़ी समझे जाते हैं। हिंदुस्तान में Kolkata फुटबॉल के शौकीनों का शहर समझा जाता है। सफा 106 खेल कूद आज के दौर में खासे मकबूल हैं। खेल कूद में नाम रोशन करना उतना ही अच्छा समझा जाता है जितना पढ़ लिख कर कामयाब होना। अच्छे खिलाड़ियों से सब मोहब्बत करते हैं। खेल कूद में हिस्सा लेने में Kaamyaabi और नाकामी दोनों का सामना करना पड़ता है, लेकिन खेल के दौरान कोई भी खिलाड़ी थक कर या Himmat हार कर नहीं बैठता, बल्कि वो हत्तल इम्कान जीतने की बार बार कोशिश करता है और कोशिश करने से ही Kaamyaabi हासिल होती है।
सफ़ा नंबर 107 मश्क। पढ़िए और समझिए। वसी, फैला हुआ, हमवार, बराबर, Fateh, जीतने वाला, मर्तबा, दर्जा, रुतबा, मकबूल, पसंद किया गया, हत्तल इम्कान, जहाँ तक हो सके, जिस कद्र मुमकिन हो। सोचिए और बताइए। एक, फुटबॉल का मैदान कैसा होता है? दो, फुटबॉल ग्राउंड में Raifri का काम क्या होता है? सफा नंबर 108 तीन, गोल करना आसान क्यों नहीं होता? चार, Gaolkeeper की ज़िम्मेदारी क्या होती है? पाँच, तालीम के साथ खेल कूद क्यों ज़रूरी है? खाली जगहों में दुरुस्त लफ्ज लिखिए। एक, फुटबॉल का खेल खाली जगह बनाकर खेला जाता है, अकेले या टीम। दो, कई मुल्कों में फुटबॉल को खाली जगह का रुतबा हासिल है, आलमी खेल या कौमी खेल। तीन, खेल कूद आज के दौर में खासे खाली जगह हैं, मकबूल या मशहूर। चार, ये खेल खाली जगह तक खेला जाता है, डेढ़ घंटे या दो घंटे। पाँच, कोशिश करने से ही खाली जगह हासिल होती है, नाकामी या Kaamyaabi. नीचे दिए गए लफ्जों से जुमले बनाइए। टीम, सफा नंबर 109 गोल, खिलाड़ी, कामयाब, कोशिश। पढ़िए, समझिए और लिखिए। पूरे जुमले के लिए एक लफ्ज बताइए। एक, जो बॉल को हाथ से पकड़ सकता है। दो, ग्यारह खिलाड़ियों का एक सरबराह। तीन, जो फुटबॉल मैच के फैसले करता है। चार, जिस टीम के ज़्यादा गोल हों, वो टीम कहलाती है। लिखिए, आपको कौन सा खेल पसंद है और क्यों? उसके बारे में लिखिए। सफा नंबर 110 कीजिए। नीचे कुछ खेलों के नाम दिए गए हैं, उनको सही खाने में लिखिए। दिए गए खेलों के नाम हैं football, volleyball, badminton, carrom, ludo, kho kho, शतरंज, हॉकी, क्रिकेट, टेबल टेनिस। अंदरूनी खेल, बैरूनी खेल। इन दोनों कॉलम्स में सही खेलों के नाम लिखिए। ऐसे खेलों के नाम और खिलाड़ियों की तादाद लिखिए जिनमें 11 से कम खिलाड़ी होते हैं। सफा नंबर 111।
नीचे दी गई तस्वीर को गौर से देखिए और इसके बारे में लिखिए। दी गई तस्वीर में कुछ बच्चे फुटबॉल के मैदान में फुटबॉल खेल रहे हैं। लतीफ़ा, चुटकुला। राशिद, साहिल, ये बताओ, ऑमलेट किसे कहते हैं? साहिल,
वो आम जो लेट से पकता है।
सफ़ा नंबर 112। अंबरीन को गोल तक पहुंचाइए। दी गई तस्वीर में एक मेज है, जिसमें एक तरफ़ अंबरीन है फुटबॉल के साथ और दूसरी तरफ़ गोल पोस्ट है। आपको निशान बनाकर अंबरीन को सही रास्ता दिखाना है गोल पोस्ट तक। असातिज़ा के लिए हिदायत। तलबा से मुख्तलिफ़ खेलों पर बातचीत करवाई जा सकती है। खेल खेलते वक्त अक्सर बच्चों को चोट लग जाती है। ऐसे में वो क्या कर सकते हैं, इस पर गुफ्तगू करके लिखवाया जा सकता है। पसंदीदा खेल पर भी मुबाहिसा करवाया जा सकता है।
अभी आप सुन रहे थे तीसरी जमात की उर्दू की समई दरसी किताब Sitar. समय रिकॉर्डिस्ट मयंक कुमार। निर्माण सहयोग चेतना शर्मा। समई फनकार सुम्बुल शकील और फरहान अली नकवी। हिदायत और तख्लीक कार विमलेश चौधरी। ये किताब C I E T N C E R T New Delhi Bharat के ज़रिए पेश की गई।